Hey guys, welcome back to our channel. तो अगर आपका बजट है 20,000 रुपीज़ तो मैं आपको बता दूँ रिसेंटली काफ़ी सारी ब्रांड्स ने इस बजट कैटेगरी के अंदर काफ़ी सारे नए स्मार्टफोन्स को लॉन्च कर दिया है। एंड फाइनली यहाँ पर वीवो की तरफ से भी vivo T2 ये स्मार्टफोन ऑफिशियली इंडिया में लॉन्च हो चुका है। ये फ़ोन आपको मिलता है फनटच OS जो कि बेस्ड ऑन है एंड्रॉयड 13 के लेटेस्ट अपडेट पर। तो अगर आप इस फ़ोन को परचेज़ करना चाहते हैं, अगर आपके मन में डाउट्स है इस फ़ोन के अंदर कौन सी सेटिंग्स आपको मिलती है एंड कौन से फीचर्स यहाँ पर मिसिंग है, तो आज हम बात करेंगे वीडियो में डिटेल में इसकी tips and tricks, new features, hidden settings के बारे में। यहाँ पर काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो वन बाय वन हम सभी फीचर्स को डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो को एंड तक आप देखते रहिए। एंड इसकी जो बाकी वीडियोस है, इसका चार्जिंग टेस्ट, बैटरी टेस्ट, बाकी वीडियोस अगर आपको देखनी है तो details are in the description, go and check out. तो ओके गाइज, अभी अगर हम बात करें फीचर्स के बारे में, अगर हम बात करें इसके रिसेंट ऐप्स के कस्टमाइजेशन के बारे में, तो इस पर अगर आप टैप करेंगे ये इसका रिसेंट ऐप आपको मिल जाता है। नीचे क्लोज का ऑप्शन है एंड इस पर अगर आप टैप करेंगे तो एक साथ यहाँ पर अभी एक पेज पे लगभग 6 एप्लीकेशन आपको शो करेगी। इस पर टैप करेंगे तो ये एक एप्लीकेशन आपको शो करेगी। तो जैसे आपको कस्टमाइजेशन चाहिए वैसे आप सेट कर पाएंगे। इस पर अगर आप टैप करेंगे यहाँ पर इसको आप लॉक कर सकते हैं। अभी आप क्लोज करेंगे तो जो एप्लीकेशन आपने लॉक की थी वही रहेगी, बाकी एप्लीकेशन आपकी यहाँ से हट जाएगी। अनलॉक आप कर सकते हैं। यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है। हाफ स्क्रीन पे अगर आप चाहते हैं कि एक एप्लीकेशन चले एंड दूसरी एप्लीकेशन बाकी स्क्रीन पर चले। बाकी अगर आप इसका एरिया थोड़ा लॉन्ग करना चाहते हैं तो ये भी डिस्ट्रीब्यूशन भी आप कर सकते हैं। बाकी इसको क्लोज करने के लिए स्लाइड डाउन आप कर पाएंगे। नेक्स्ट, अगर आपको फ़ोन में डायनामिक इफेक्ट्स अपनी एनिमेशन को खुद से कस्टमाइज़ करना है, डायनामिक इफेक्ट्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। टच स्क्रीन की एनिमेशन कैसे आपको चाहिए, जैसे अभी मैं फ़ोन को टच करता हूँ कोई एनिमेशन नहीं है। इसको अगर मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगा, अभी मैं जैसे फ़ोन को टच करूँगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऐसी एनिमेशन आपको यहाँ पर मिलेगी जो कि यार देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगती है। इसकी जो क्वांटिटी है वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। एम्बिएंट लाइट इफेक्ट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। always on display को सिंपली आपको अनेबल करना है। इसको कितने टाइम से लेकर कितने टाइम तक ये अनेबल हो ये भी आप सेट कर सकते हैं। बाकी फुल टाइम चाहिए तो इसको आप ऑफ कर देना। ऑन स्क्रीन डिस्प्ले को सिंपली आपको अनेबल करना है। इनकमिंग कॉल्स, जैसे किसी का कॉल आए तो कॉर्नर से लाइट इफेक्ट्स अनेबल हो तो इसको अनेबल करने के बाद लाइट इफेक्ट के ऑप्शन पे सिंपली आपको टैप करना है। ये अगर आपको एनिमेशन सेट करनी, किसी का कॉल आएगा तो रिंग के साथ में, ये भी काफ़ी कूल फीचर है। इसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे हमने ये सेट किया, इसकी ट्रांसपेरेंसी को आप इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसकी विड्थ को अगर आपको विड्थ थोड़ी चौड़ी चाहिए या फिर नैरो वाइड जैसे आपको सेट करना चाहते हैं वैसे आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। ऐसे ही नोटिफिकेशंस के अंदर यहाँ पर जिस जिस एप्लीकेशन का जैसे नोटिफिकेशन आए तो कॉर्नर से लाइट इफेक्ट इनेबल हो तो सबसे पहले उन एप्लीकेशन को आपको इनेबल कर देना है किसमें आप चाहते हैं। एंड ये सारी लाइट इफेक्ट्स आपको मिल जाती हैं। बाकी यहाँ पर कलर का भी ऑप्शन है, इसके अंदर कलर भी आप सेट कर सकते हैं। तो वीवो ने अब की बारी एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने टाइम तक इसको आप अनेबल करना चाहते हैं, शॉर्ट या लॉन्ग, तो ये भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो वीवो ने आपकी बारी काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस आपको प्रोवाइड किए। होम स्क्रीन ट्रांजिशन अगर आप टैप करेंगे तो इसके अंदर ऐप की ओपनिंग एंड क्लोजिंग एनिमेशन कैसे आपको चाहिए। बाकी अगर आपको एनिमेशन पसंद नहीं है तो सिंपली नन पे टैप कीजिए। तो ये सारी ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। एंड डिवाइस को अनलॉक करने के बाद कैसी होम स्क्रीन की एंट्री एनिमेशन आपको चाहिए, फ्लाई आउट या पॉपअप टाइप आपको चाहिए, फ्लाई इन एनिमेशन चाहिए, तो ये सारे ऑप्शन भी आपको मिल जाती हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर की एनिमेशन कैसी आपको चाहिए तो इसकी भी कस्टमाइजेशन की सेटिंग्स है। बाकी फिंगरप्रिंट को रिकॉग्नाइज करने की एनिमेशन कैसी आपको चाहिए, जैसे मैं इस पर टैप करके इसको अप्लाई कर देता हूँ। अभी हम यहाँ पर देखेंगे, अभी आप देख सकते हैं कुछ ऐसी एनिमेशन आपको मिल जाती है। तो जो भी आप सेट करेंगे वो आपकी यहाँ पर सेट हो जाएगी। फेस अनलॉक की जो एनिमेशन है उसको कैसे आप सेट करना चाहते हैं, जैसे ही आपका फेस अनलॉक आएगा तो ये लोगो साथ में आपको शो करेगा। चार्जिंग एनिमेशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। डिवाइस को चार्जिंग पर लगाएंगे तो कौन सी एनिमेशन आपको चाहिए तो ये भी आप सेट कर सकते हैं। USB की एनिमेशन जैसे आप चार्जिंग पे लगाएंगे तो कुछ ऐसी एनिमेशन यहाँ से नीचे से शो होगी। स्क्रीन की ऑन या ऑफ करने की एनिमेशन कैसे आपको चाहिए, जैसे स्क्रीन को ऑन करेंगे ऐसे आपको थोड़ा सा एनिमेशन आपको मिलेगी, लेफ्ट साइड से चाहिए या फिर डाउन साइड से, तो ये एनिमेशन भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम लॉक स्क्रीन सेटिंग्स की बात करें, always on display, ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। यहाँ से वॉलपेपर आप चेंज कर पाएंगे। यहाँ पे थीम्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। डाउनलोड मोर पे टैप करके थीम स्टोर से वॉलपेपर एंड अपनी थीम्स अपने अकॉर्डिंगली आप डाउनलोड कर पाएंगे। ये always on display का ऑप्शन आपको मिल जाता है। Always on display सबसे पहले आपको यहाँ से अनेबल करनी है। नोटिफिकेशंस के लिए भी आपको इसे अनेबल कर देना है। एंड यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन आपको शो करना है लॉक स्क्रीन पे, ये भी आपको अनेबल कर देना है। ऑफ स्क्रीन स्टाइल्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। जैसे ये स्टाइल है, यहाँ पे ये स्टाइल आपको मिल जाता है। इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी सारे स्टाइल है। जैसे अप्लाई पे टैप करेंगे, अभी आप देखिए यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर यही एनिमेशन आपको यहाँ पर शो करेगा। जैसे ये स्टाइल है, काफ़ी सारे स्टाइल इसके अंदर अगर आप टैप करेंगे इसमें भी डिफरेंट आपको लाइफ स्टाइल भी मिल जाते हैं। अगर आपको गेमिंग टाइप चाहिए तो इस पर आप टैप कर सकते हैं। अप्लाई पे टैप करेंगे, अभी आप देखिए यहाँ पर ये स्टाइल भी आपको मिल जाता है। तो डिवाइस के अंदर एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल जाती है, इसलिए ये सारे ऑप्शन का एक्सेस यहाँ पे डिवाइस में आपको प्रोवाइड किया गया है। बाकी कलर भी यहाँ पर जो क्लॉक का, डेट का, बैटरी परसेंटेज का एंड जो अदर नोटिफिकेशन के कलर है अपने अकॉर्डिंगली ये भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। बाकी डिजिटल क्लॉक के भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, एनालॉग क्लॉक, तो काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन हैं। टेक्स्ट के अंदर, सिग्नेचर के अंदर जो भी आप यहाँ पर टाइप करेंगे, जैसे मैं यहाँ पर कुछ टाइप कर देता हूँ, then पे टैप करेंगे किधर आपको चाहिए, इसका साइज अगर आपको चेंज करना है, फ़ॉन्ट चेंज करना है, कलर चेंज करना है, अप्लाई पे टैप करना। अभी आप देखिए लॉक स्क्रीन पर तो जो भी आप यहाँ पर शो करना चाहते हैं तो वही आपको यहाँ पर शो करेगा।
लॉक स्क्रीन सेटिंग्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। लॉक स्क्रीन के वॉलपेपर एवरी टाइम जब आप फ़ोन को लॉक अनलॉक करें, जैसे अभी आप देख सकते हैं अभी के लिए ये वॉलपेपर है, अभी ये वॉलपेपर आपको मिलेगा। तो अगर आपको ऐसे पसंद है कि डिफरेंट वॉलपेपर चाहिए, नीचे उसके डिटेल चाहिए, तो एवरी टाइम जैसे आप स्क्रीन को अनलॉक करेंगे तो ऑटोमेटिकली वॉलपेपर आपको शो करेगा। एंड एक ही वॉलपेपर चाहिए, इसको ऑफ करना है तो यहाँ से सिंपली आपको ऑफ कर देना है, तो जो आपने सेट किया है वही वॉलपेपर आपको शो करेगा। अगर आप लॉक स्क्रीन पर कोई टेक्स्ट यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पर अपना नाम टेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। अभी आप देखिए लॉक स्क्रीन पर डेट एंड डे टाइम के नीचे आपको जो भी आपने टाइप किया था वो आपको क्लियरली शो करेगा। सिंपल मोड, अगर आपको फ़ोन को सिंपल रखना है, ज़्यादा कुछ फीचर्स को एक्सेस नहीं करना है तो मेन मेन ऑप्शन आपको मिलेंगे, तो इसको सिंपली आपको अनेबल कर देना। अभी आप देख सकते हैं जस्ट यहाँ पर जैसे नोकिया लूमिया के फ़ोन आते थे विंडोज़ में, तो कुछ ऐसा यूआई आपको मिल जाता है नॉर्मल आपका कीपैड वाला फ़ोन। तो यहाँ पर ऐड पे टैप करेंगे, जो जो एप्लीकेशन आपको चाहिए, जैसे अमेज़ोन है यहाँ पर या फिर अदर जो जो एप्लीकेशन है, सिंपली आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है एंड वो आपकी ऐड हो जाएगी। फालतू के फीचर यहाँ से रिमूव हो जाएंगे। बाकी इसको ऑफ करने के लिए सेटिंग्स में जाइए एंड यहाँ पर एग्जिट का ऑप्शन है, इस पर टैप करेंगे तो ये एग्जिट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर आप जाएंगे आई मैनेजर के अंदर तो यहाँ पर क्लीन का, स्कैन का काफ़ी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ऑप्टिमाइज़ पे टैप करके डिवाइस की जो ऑप्टिमाइजेशन है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से क्लीन अप स्टोरेज का ऑप्शन आपको मिल जाता है। फ़ोन में कितना स्टोरेज है, कहाँ पे कौन सी एप्लीकेशन ने किस फाइल ने कितना स्टोरेज यूज़ किया, इसको अगर आप क्लीन करना चाहते हैं तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा डाटा आपको मिलेगा एंड यहीं से क्लीन कर सकते हैं। इसको टैप करके इसको आप डिलीट कर पाएंगे। स्कैन का ऑप्शन आपको मिल जाता है, डाटा मैनेजमेंट का कितना डाटा आपने यूज़ किया है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। ऐप इन्फो पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर सारी एप्लीकेशन आपको शो होगी। अगर इस एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको अनेबल करना है कि नोटिफिकेशन आए तो इसको आप अनेबल कर सकते हैं। अगर किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन से अगर आप नोटिफिकेशन परेशान हैं तो यहाँ से आप जाइए, नोटिफिकेशन को सिंपली आपको ऑफ कर देना है, उसका नोटिफिकेशन यहाँ से ऑफ हो जाएगा। बाकी कौन सी एप्लीकेशन ने क्या परमिशंस आपकी अपने अकॉर्डिंगली, जैसे कैमरा की परमिशन, कॉन्टैक्ट्स की, तो जैसे किसी एप्लीकेशन ने कैमरा की परमिशन आपने गलती से अलाउ कर दी तो don't allow पे आप सेट कर सकते हैं। या फिर आस्क एवरी टाइम, जैसे वो एप्लीकेशन ओपन हो तो ऐसे बैकग्राउंड में कोई एप्लीकेशन आप पे, जैसे कि कैमरा के थ्रू लोकेशन, माइक्रोफोन, आपकी प्राइवेसी को एक्सेस ना कर पाए, अगर आपको नहीं लगता तो ऐसे आस्क एवरी टाइम या फिर don't allow भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो कोई भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन की सारी डिटेल यहाँ से आप यहाँ पर अनेबल या डिसेबल कर पाएंगे। यहाँ पर ऐप क्लोन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर आपको एक ही फ़ोन में दो एप्लीकेशन यूज़ करनी है, जैसे दो व्हाट्सएप, दो फेसबुक, दो स्नैपचैट, फ़ोन पे, तो इस पर आप टैप कर दीजिए एंड दो अलग से सेम ही एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, अलग अलग अकाउंट आप यूज़ कर पाएंगे। तो ये थी फ़ोन मैनेजमेंट के ऑप्शन सारे। बाकी यहाँ पर यूटिलिटी टूल्स का ऑप्शन मिल जाता है, अल्ट्रा गेम मोड का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। आई मैनेजर में यूटिलिटी टूल्स के अंदर भी आपको मिलता है। बाकी सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर भी ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया गया है। गेम स्लाइडर का ऑप्शन सिंपली आपको इनेबल करना है।
इस पर प्लस पे टैप करिए, सबसे पहले गेम को आपको ऐड कर लेना है। इस पर अगर हम जैसे ही इसको अनेबल करेंगे, अभी कॉर्नर से आप देख सकते हैं कुछ ऐसी एनिमेशन आपको मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑप्शन आपको मिलेगा। स्लाइड करेंगे, सबसे पहले तीन मोड आपको मिल जाते हैं। यहाँ से बैटरी सेवर मोड है, बैलेंस्ड मोड है एंड मॉन्स्टर मोड है। तो बैटरी अगर आप कम यूज़ करना चाहते हैं कि बैटरी आपकी कम ड्रेन हो, तो पहले दो मोड में आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पर 4D game vibration का ऑप्शन आपको मिल जाता है, तो बेटर गेमिंग वाइब्रेशन के लिए ये ऑप्शन आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। ई स्पोर्ट्स मोड पे अगर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर जो डिस्टर्बेंसेज हैं गेम के अंदर वो यहाँ पर बिल्कुल कम हो जाएगी, बाकी फीचर्स यहाँ पर म्यूट हो जाएंगे। वॉइस चेंजर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो गेमिंग करते हुए अगर आप चाहते हैं कि आपकी रियल वॉइस ना सुने किसी भी टीममेट को, अगर आप चाहते हैं AI robotic type voice आपकी सुने, कमांडर वॉर कोरस्पॉन्डेंट का वॉइस चाइल्ड, तो ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो गेमिंग करते हुए अपनी वॉइस भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं एंड वही वॉइस यहाँ पर सामने टीम मेंबर्स को भी सुनाई देगी। बैकग्राउंड कॉल का ऑप्शन आपको मिल जाता है। बैकग्राउंड में भी आप यहाँ पर गेमिंग करते हुए कॉल्स को अटेंड कर सकते हैं। ब्लॉक कर पाएंगे नोटिफिकेशंस को ताकि गेमिंग में डिस्टर्बेंस कम हो। मोशन कंट्रोल आप यहाँ पर कर पाएंगे, स्क्रीन की ब्राइटनेस को लॉक कर पाएंगे। Auto play with screen off, मान लो आपका गेम पूरा हो चुका है बट टीम मेंबर्स का गेम चालू है, तो ऐसे में बैटरी सेव करने के लिए ये ऑप्शन को अनेबल कर सकते हैं। बैकग्राउंड में गेम चालू रहेगा बट स्क्रीन की लाइट ऑफ होगी, डिस्प्ले ऑफ होगी, इससे बैटरी आपकी बचेगी। स्क्रीनशॉट यहाँ से आप ले सकते हैं। बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग, स्क्रीन की रिकॉर्ड करनी है, कस्टम का ऑप्शन आपको मिल जाता है। जो टॉगल आपको नहीं चाहिए सिंपली माइनस पे टैप कीजिए, अगर आपको चाहिए यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं इस लेआउट के अंदर। थ्री फिंगर से अगर आप स्लाइड अप करेंगे ये एप्लीकेशन का सपोर्ट आपको मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पर ये एप्लीकेशन को यूज़ करना गेमिंग करते हुए, तो यहाँ पर इसको आप स्क्रीन पर कहीं पर भी मूव कर सकते हैं एंड इस पर अगर आप टैप करेंगे तो ये शॉर्टकट यहाँ पर आपको मिलेगा। बाकी दूसरी एप्लीकेशन को भी आप यहाँ पर, जैसे कि इस पर मैं टैप करूँगा, इस पर टैप करूँगा तो दो एप्लीकेशन आपकी यहाँ पर ऐड हो जाएगी एंड इस पर टैप करेंगे तो ये फुल स्क्रीन पे भी ओपन होगी। तो गेमिंग करते हुए बिना किसी डिस्टर्बेंस के अगर आप चाहते हैं दूसरी एप्लीकेशन को भी एक्सेस कर सकें तो ये ऑप्शन आप अनेबल कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें होम स्क्रीन की सेटिंग्स की, यहाँ पर सिंपली आपको टच एंड होल्ड रखना है। यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। वॉलपेपर पे अगर आप टैप करेंगे, इसके अंदर सिस्टम UI के काफ़ी सारे वॉलपेपर है, जो भी आपको सेट करना है सिंपली उस पर टैप करेंगे। यहाँ पर टैप करेंगे लाइव वॉलपेपर भी आपको मिल जाते हैं। यहाँ से लोकल इमेजेस हैं, ये आपके नॉर्मल लाइव वॉलपेपर आपको मिलते हैं। बाकी अगर आपको काफ़ी सारे बढ़िया एक्स्ट्रा यूनिक वॉलपेपर चाहिए तो इंस्टाग्राम के थ्रू भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Details are in the description. Next option आपको मिलता है UI colour का। वॉलपेपर के अकॉर्डिंग, थीम के अकॉर्डिंग, जैसे कि आपको यहाँ पर कॉल का, नोटिफिकेशन सेंटर का, सेटिंग्स का, UI का कलर चेंज करना है। जैसे मैं यहाँ पर ये कलर सेट करूँगा, अभी आप देख सकते हैं इसके कंट्रोल सेंटर का कलर, इसके सेटिंग्स का, UI का, कॉल का, सब कुछ जितने भी कलर्स हैं वो यहाँ पर चेंज हो चुके हैं। बाकी इसके अंदर भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इस पर टैप करेंगे तो कलर यहाँ पर ये सारे थीम के अकॉर्डिंग चेंज होंगे। बाकी नीचे आपको वॉलपेपर कलर्स का ऑप्शन मिलता है, इन पे टैप करके वॉलपेपर के अंदर जितने भी कलर है उसके अकॉर्डिंगली पूरे सेटिंग्स के apply colour to icons, even icons का भी कलर आप यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं चेंज हो चुके हैं कलरफुल से। तो ये सब आप यहाँ पर सिस्टम UI को सेट कर पाएंगे।
होम सेटिंग्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इस पर अगर आप टैप करेंगे, ऐप ड्रॉअर अगर आपको नहीं चाहिए सिंपली स्टैंडर्ड पे टैप कीजिए, नीचे स्लाइड अप करके ऐप ड्रॉअर आपका रिमूव हो जाएगा। एंड अगर आपको ऐप ड्रॉअर चाहिए स्लाइड अप करके तो ये भी आप यहाँ से ईजिली सेट कर पाएंगे। होम स्क्रीन लेआउट आपको कैसे सेट करना, एक रो में कितनी एप्लीकेशन आपको चाहिए, 4x6, जैसे 4x6 पे टैप किया, 1 2 3 4, यहाँ पर 4 एप्लीकेशन आ चुकी है। 5x6 पे 5 आपको मिलेगी। बाकी अगर आपको राउंडेड कॉर्नर चाहिए, जैसे इस पे मैं टैप करता हूँ, अभी स्क्वायर कॉर्नर से राउंडेड कॉर्नर से ऐप का जो साइज है स्मॉल या लार्ज चाहिए तो ये भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। बाकी होम स्क्रीन पर स्वाइप डाउन करके क्या ऑप्शन आपको एनेबल करना है, सर्च बार या फिर नोटिफिकेशन सेंटर। तो अभी आपको नोटिफिकेशन सेंटर एक्सेस करने के लिए ऊपर से आपको स्लाइड नहीं करना पड़ेगा, नीचे से भी कहीं से भी आप करेंगे तो इसको आप इजीली एक्सेस कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें डिवाइस के शॉर्टकट्स एक्सेसिबिलिटी को अगर आपको एक्सेस करना है, यहाँ पर सारे शॉर्टकट्स आपको मिल जाते हैं। स्प्लिट स्क्रीन में एंटर करने का शॉर्टकट्स है, 3 फिंगर सिंपली आपको स्लाइड अप करना है एंड स्प्लिट स्क्रीन आपका यहाँ पर अनेबल हो जाएगा। ये सारी एप्लीकेशन में सपोर्ट आपको नहीं मिलता है, तो जिसमें सपोर्ट मिलता है 3 फिंगर स्लाइड अप करेंगे स्प्लिट स्क्रीन आपका आ जाएगा। स्मार्ट स्क्रीन वेकअप का ऑप्शन आपको मिल जाता है, बिना फ़ोन को टच करे स्क्रीन की लाइट ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ हो जाए, ये ऑप्शन आपको मिलता है। डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ कर सकते हैं, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर स्मार्ट वेक का ऑप्शन आपको मिल जाता है, फ़ोन को शेक करके फ्लैश लाइट आप यहाँ पर डिवाइस की ऑन कर सकते हैं, ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। स्मार्ट वेक पे अगर आप टैप करेंगे, स्वाइप अप करके अनलॉक करना चाहते हैं, ये सेटिंग यहाँ पर ऑप्शन गिवन है। स्लाइड डाउन करके, स्वाइप डाउन करके फ़ोटो अगर आप कैप्चर करना चाहते हैं, ड्रॉ एम करके म्यूज़िक प्ले, या फिर स्वाइप हॉरिजॉन्टली करके म्यूज़िक को अगर आप चेंज करना चाहते हैं, एफ ड्रॉ करके फेसबुक, या फिर ड्रॉ ई, तो यहाँ पर अपनी कोई भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन आप सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको अभी चेक करा देता हूँ। जैसे हम यहाँ पर ई ड्रॉ करेंगे, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ई ड्रॉ करने के बाद पासवर्ड जैसे आप एंटर करेंगे, जो एप्लीकेशन आपने सेट की थी वही ओपन हो चुकी है। तो ऐसे स्वाइप अप पे, स्वाइप डाउन पे, एम ड्रॉ करके क्या आपको सेट करना है, वो फीचर्स आप यूज़ करना चाहते हैं या फिर नहीं, तो यहाँ से आप वो भी सेट कर पाएंगे। बाकी अगर आप कुछ क्विक शॉर्टकट्स को इनेबल करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन को अगर आप होल्ड करके रखेंगे, फ्लैश लाइट आपकी अनेबल होगी, तो ये शॉर्टकट अगर आप सेट करना चाहते हैं, या फिर रिकॉर्ड, ओपन कैमरा, या फिर कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन का शॉर्टकट जो कि आप दिन में ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो स्क्रीन ऑफ होने के बाद ये ऑप्शन आपका यहाँ पर काम करेगा। जैसे मैंने यहाँ पर वॉल्यूम डाउन बटन को सेट किया एंड जो कमांड आपने सेट की थी यहाँ पर वो आप एक्सेस कर पाएंगे। फ्लैश नोटिफिकेशंस का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जैसे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगी, किसी की कॉल आएगी, फ्लैश लाइट आपकी एनेबल हो, जैसे आईफोन्स में आपको मिलता है ये ऑप्शन, तो यहाँ से आप कर पाएंगे। वन हैंडेड मोड का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इसको एनेबल करने के बाद गेस्चर है तो then आप यहाँ पर ऐसे स्लाइड करेंगे तो ईजिली आपका जो वन हैंडेड मोड है वो आपका एनेबल हो जाएगा। एंड इस पर टैप करके आप इसका जो साइज़ है स्क्रीन का, गाइस आजकल जो डिस्प्ले की स्क्रीन है काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है। ऐसे में अगर आपके थोड़े छोटे हाथ हैं तो then एक हाथ से फ़ोन को यूज़ करना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। तो वन हैंडेड मोड में जितना स्क्रीन साइज़ आपको चाहिए अपने अकॉर्डिंगली आप यहाँ से सेट कर सकते हैं एंड पूरे फ़ोन को आप उतनी स्क्रीन पे यूज़ कर पाएंगे। एंड इसको यहाँ से आप यहाँ पर क्लोज़ भी कर सकते हैं। एसेसिबिलिटी का ऑप्शन है, अगर आपको एक हाथ से फ़ोन को यूज़ करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है, एसेसिबिलिटी मेन्यू का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसको अनेबल करेंगे, अलो पे टैप करेंगे, गोट it पे टैप करेंगे, ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। अभी गाइस आपको अगर आपको वॉल्यूम अप करनी है इस पर सिंपली आपको टैप करना है। वॉल्यूम डाउन करने के लिए, ब्राइटनेस लो या अप करने के लिए आपको सिंपली ऊपर से फ़ोन को यूज़ नहीं करना पड़ेगा, यहीं से शॉर्टकट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। नोटिफिकेशन एक्सेस करना है तो यहीं पे ऑप्शन आपको मिल जाता है, स्क्रीनशॉट। तो ये कुछ shortcuts, one handed mode, accessibility menu, ये शॉर्टकट्स आपके काफ़ी काम में आएंगे। तो ये सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती है वीवो के इस डिवाइस में। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना एंड इसकी जो बाकी वीडियोज़ हैं, इसका बैक कवर या Tempered Glass, बाकी एसेसरीज अगर आपको परचेज़ करनी है तो details are in the description below, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये थी गाइस आज की video. So that's all for today's video. जल्दी मिलेंगे एक और ऐसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.